नमस्कार स्वागत है आपका SN7 News में हूँ अजीत सिंग आज की बड़ी ख़वर आपको बता देते हैं बारा दिन अभी बाकी है लोग डाउन में और जिस तरह की ख़वरें लगातार आ रही हैं क्योंकि परशाशन के साथ मार पीट और यहाँ पर हात अपपाई की जा रही है उनको डंडे फैके जा रहे हैं उनको पत्तर फैके जा रहे हैं आखिर क्या यह लोग क्या दर्शाना चाहते हैं क्या इनकी सोच है किस तरह की सोच है आखिर यह समझे इनको क्यो नहीं आ रहा क्योंकि परशाशन इनकी सेफ्टी के लिए रोड पर है पूरा परशाशन इनक पुलिस जब उल्टी कारवाई करते हैं लेकिन वीडियो में साफ दिख्राय के मार रहा है किस तरह से पुलिस वालों पर हैं बहुत हैं पुलिस नहीं कर सकते हैं आकिर क्या यह दर्शाना चाहते हैं क्या इनकी सोच है तो हम आपको और हमको भी शबजना चाहिए कि हमें जो मोदे जी ने जो 21 का लोगडाउन के लिए पुरे देश को आवन किया है कि सभी अपने घरों में कैद रहे हैं और इस कोरोना वाइरस से लड़े लेकिन यहां पर पुल्टी चीज देखने को सामने आ रही है यहां पर जो है जनता कोरोना वारिश से नहीं यहां पर फुलित प्रशासन से जो स्वास्तवाद की टीम उनकी स्कैनिंग के लिए जा रही है या अगर पर पोजिटिव उनके आसपास कोई जेक्ती पकड़ा जाता है उसको दोड़ा दोड़ा कर उनको महापर पीटा तो यह बहुत शरम की बात है बहुत दुर्भाग्यपूल यह घटना है क्योंकि इस तरह के चीज अगर हमारे देश में ऐसे ही लोग करेंगे तो इस को रहे से हम कभी नहीं जीच सकते हम कभी इसको नहीं हरा सकते तो यहां पर य हुआ उनके सर्फ सर्फार दिये गए पूरी तरह से उनको कई फुलिस सर्में जो घायल है अस्पताल में हैं जिंद्गी और मौत से जो लड़ रहे हैं तो आकिर क्या किसके लिए वो जो गंटी कर रहे हैं आपके लिए पूरी जंटा के लिए लिए उपना पूर्श स्वास्तव भाग के साथ यहां पर हता पाई लागातारी पठने सामने आ रही हैं और आपको बता दें पचास लोग है जो मारे जा चुके हैं कोर्णा वायरिस से और यह संख्या अब इनके मरीजों की अठारे सो से भी उपर जानी के तरो चोटीस हो चुकी है लगातारी सं देश है उनको मानना है लोगडाउन का पूरे तरह से पालन करना है